Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? आज मैंने टमाटर का पुलाव बनाए है और मैंने इसमें ना ही मटरेट किये हैं और ना ही आलू और ना ही कोई सबजी ये पुलाव बहुत ही ईजी है और जल्दी बन जाता है तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं और आज मैं आपको बताती हूँ ये कैसे बनता है तो सबसे पहले ये मैंने एक किलो चावल लिये हैं ये चावल जो हैं वो काईनात हैं आप बासमती भी यूज कर सकते हो या फिर सेला भी इसको मैंने बिगोने के लिए रख दिया है और यहाँ पर मैंने चाट टोमिटो लिये हैं और साथी साथ प्याज भी लिये तो चलो आगे का जो प्रोसेसे कंटीन्यू करते हैं अब यहां पे मैंने कुकिंग ओयल एड़ किया हुआ है अब मैं इसमें स्लाइस की हुई प्याज एड़ कर रही हूँ प्याज को अच्छे से कुक करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती तब तक इसको अच्छे से पकाओ ताके प्याज का जो पानी है वो ड्राइ हो जाए अब ये देखें प्याज जो है वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है जैसा कि आप देख रहे हो अब मैं इसमें एड़ करने जा रही है टोमेटोस तो टोमेटोस को प्याज में अच्छे से पकाओ और थोड़ा बर टोमेटो को क्रश करो ताके टोमेटो का जो पानी है वो भी ट्राइ हो जाए अब यहाँ पे मैं कुछ मसाले एड़ कर रही हूँ जैसे के नमक वो भी टोमेटो के हिसाफ से एड़ करना है और रेड चिली पाओडर हल्दी पाओडर इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करो रेड चिली पाओडर जो है आप अपने अकोर्डिंग ही देख लेना क्योंकि आगे चलकर मैं इसमें बिर्यानी मसाला एड़ करूँगी अब मैंने इसमें एक चमच जीरा साबित जीरा एड़ किया है और करीपता और ये देखें ये मसाले मैंने इसमें एड़ किया है चाहे तो आप इसमें साबित काली मिच भी एड़ कर सकते हो पर मैं आगे चलके इसमें बिर्यानी मसाला एड़ करूँगी अब मैं चावल के साफ से पानी एड़ कर रही हूँ मैं इसमें दो गिलास पानी एड़ कर रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करूंगी अब मैं नमक एड़ कर रही हूँ वो चावल के साफ से आप चावल के साफ से नमक एड़ करना और यहां पे मैंने वन टेबल स्पून बिरानी मसाला एड़ किया हुआ है इससे क्या है ना बोलाओ अच्छा बनता है अब मैं इसमें चावल एड़ कर रही हूँ चावल का मैंने पानी जो अच्छे से निकाल दिया है अब इसको अच्छे से मिक्स करते हैं अब यह देखें उपर उपर आपको दिखाई दे रहा है कोकिंग ओईल जो है वो कमप्लीट है सही है अब मैं इसमें एड़ करने जा रही हूँ दो गिरीन चिलीस जाए तो इसी प्रोसेस में आपको कोकिंग ओईल अगर दिखाई नहीं दे रहा आप इसमें एड़ कर सकते हो पर मुझे जो है वो दिखाई दे रहा है तो सही है अब थोड़ा सा पानी जो है वो आप चेक कर लें ताके मसाले जो हैं वो सही हैं अगर इसमें नमक कमें तो आप इसमें एड़ कर सकते हो अब इसी प्रोसेस में चावल को अच्छे से पकने दो और चमच को जो है थोड़ा बहुत ही चलाना वरना जो चावल है वो आपके तूट भी सकते हैं तो चावल को जितना हो सके चमच जो एक कम ही चलाएं अब ये देखें चावल का जो आदा पानी है वो सूख गया है और टोमेटो और सारे मसाले जो हैं अच्छे से मिक्स भी हो गए है अब चलें इनको थोड़ा जो पानी है वो ड्राइ होने देते हैं जैसे ही थोड़ा चावर जो हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो गए है और पानी भी लगबग जो है वो ड्राइ हो गया है तो चलो अब इसी प्रोसेस में चमच जो है वो धीरे धीरे ही आप चलाएं ज्यादा ना चलाएं ऐसे चावल तूट जाएंगे अब इसके ऊपर में थोड़े से सा हरा धनिया जो एड़ कर रही हूं अब यहां पर आप देख सकते हो इसी पॉइंट पर यह थोड़ा बहुत पानी जो है वो पच गया है अब इसको छोड़ी देना है अब मैं इसको कवर कर देती हूं 10 से 15 मिनिट ताके पानी जो वो अच्छे से ड्राइ हो जाए और चावल का एक एक दाना देखो गाईज यह बोलाओ एक दफा जरूर ट्राइ करना यह बहुत ही टेस्टी और मज़े का बनता है यह आप आलू के साथ खा सकते हो या फिर ऐसे ही राइते के साथ खा सकते हो या कोई भी फ्राइ की हुई सबजी जैसे बिंडी हो बिंगन हो उ देखें चावल का एक एक दाना जो है वो अच्छे से पग गया है और लंबा लंबा मेरा जो चावल का दाना है वो देखें ये दिखने में कितना मज़े का और टेस्टी लग रहा है ये तो आप बनाने के बाद ही फील करेंगे चलें जी अब मैं इसके उपर थोड़े से हरा दन्याइड कर रही हूं और ये देखें चावल का एक एक दाना थैंक्स पॉर वाचिंग माई वीडियो जल्दी मिलती नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाई टेक कियर